हेलो गाइस, मैं अंकुर आप सभी का स्वागत करता हूं एक नई वीडियो में। इस वीडियो में गाइस हम बात करने वाले हैं 3 जुलाई को ओपन होने वाले दो आईपीओ के बारे में, एक तो बंसल वायर इंडस्ट्री और दूसरा एमक्योर फार्मास्यूटिकल्स। गाइस इन दोनों का एंकर लिस्ट आ चुका है। हम करेंगे इस वीडियो में एमक्योर फार्मा और बंसल वायर के बीच में कंपैरिजन, दोनों के एंकर लिस्ट के बीच में कंपैरिजन, और जानेंगे कौन सा आईपीओ ज्यादा बेहतर है एंकर लिस्ट के अकॉर्डिंग और किस आईपीओ में अलॉटमेंट के चांसेस ज्यादा रहने वाले हैं, डे वन पे जाएं या फिर रुकना सही रहेगा। साथ में गाइस इन दोनों के लेटेस्ट Gray Market प्रीमियम और काफी सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स आपके साथ साझा करने वाला हूं, तो आपको इंपॉर्टेंट वीडियो समझ के पूरी देखनी है ताकि आप सही डिसीजन अपने लिए बना सको और साथ में सेफ भी हो। ठीक है, एक चीज मैं आपको बता दूं कि थर्ड ऑफ जुलाई को ही Vraj Iron and Steel IPO की लिस्टिंग भी होने वाली है। तो Listing Day Strategy वीडियो अगर जो अब तक आपने नहीं देखी है तो जाके देख सकते हो। आपको आईपीओ मिला है तो भी काम का है, नहीं मिला है तो भी आपके काम का है। ठीक है, डिस्क्रिप्शन में और वीडियो के एंड में आपको लिंक मिल जाएगा। तो गाइस वापस आते हैं और अपनी डिटेल्स में सबसे पहले हम बंसल वायर इंडस्ट्रीज के बारे में बात कर लेते हैं। बात करें इस डेट्स की तो आईपीओ थर्ड ऑफ जुलाई को ओपन होगा, फिफ्थ ऑफ जुलाई को क्लोजिंग, एट्थ ऑफ जुलाई को इसकी अलॉटमेंट डेट और टेंथ ऑफ जुलाई को लिस्टिंग डेट। प्राइस बैंड की बात करूं तो 256 पर इक्विटी शेयर का है जो कि 5 की फेस वैल्यू पे है और जो साइज है वो 745 करोड़ का अप्रॉक्स, जिसमें कोई भी ओएफएस नहीं है, यानी कि पूरा का पूरा फ्रेश इशू है जो कि बहुत ही पॉजिटिव है। ठीक है, यहाँ पे गाइस इस आईपीओ में रिटेलर्स के लिए 35% कोटा रखा गया है जो कि एक बहुत ही मजेदार बात है क्योंकि इसमें अराउंड 1,75,000 से ज्यादा एप्लीकेशंस रिजर्व रखे गए हैं। ठीक है, अब गाइस इसके एंकर इन्वेस्टर की तरफ हम नजर डालें तो बंसल वायर का जो एंकर इन्वेस्टर लिस्ट है वो हमने न्यूज चैनल पे साझा कर दिया है, जैसे आया है आप देख सकते हो। इस न्यूज चैनल को आप जरूर ज्वाइन कर लेना, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में 2 नंबर में मिल जाएगा। ठीक है, उसके साथ गाइस नंबर 1 पे इस चैनल का लिंक, जहां पे देख सकते हो आपको प्रॉपर गाइडेंस, यहां देख सकते हो कि ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हुआ यानी कि 50 पॉइंट का छोटा गेन या तो कॉस्ट टू कॉस्ट लोग निकले, प्रॉपर गाइडेंस मिले। बिकॉज यहां देख सकते हो स्टॉक का लेवल 150 पॉइंट इंडेक्स में, यहां देख सकते हो कई सारे शॉर्ट टर्म लेवल्स, एक में पंचानवे पॉइंट छियालीस परसेंट का, एक में 400 पॉइंट से ज्यादा, इवन ये 500 पॉइंट से ज्यादा गेन दे चुका है। ठीक है, उसके साथ ही देख सकते हो यहाँ पे 330 पॉइंट का एक छोटा पॉइंट गेन मिला था, उसको रिकवर करवाया, 370 पॉइंट का, यहाँ देख सकते हो जैकपॉट 730 पॉइंट का, उसके साथ यहाँ पे देख सकते हो 1300 पॉइंट का गेन, यहाँ देख सकते हो 1780, 3600 पॉइंट तक के शानदार गेन वाले लेवल्स मिलते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको नंबर 1 पे मिल जाएगा, नंबर 2 पे न्यूज चैनल, नंबर 3 पे Instagram जरूर ज्वाइन कर लेना। ठीक है, तो हम बंसल वायर आईपीओ के एंकर लिस्ट के बारे में बात कर रहे थे, तो यहाँ पे इस एंकर लिस्ट में जो इंपॉर्टेंट नाम है वो देख लेते हैं। ठीक है, यहाँ पे अगर जो आपको डिटेल में देखना है कि किसको कितना अलॉट हुआ है तो वो आप इस न्यूज चैनल पे जाके देख सकते हो, थोड़ी देर पहले शेयर किया है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में 2 नंबर मिल जाएगा। तो जो गाइस एंकर लिस्ट है ना, मैं इसको गुड एंकर बुक बोलूंगा, बहुत तगड़ा या खराब या डिसेंट भी नहीं, ओके ओके टाइप नहीं, ओके ओके से थोड़ा सा बढ़िया, मतलब अच्छी एंकर लिस्ट आई है बंसल वायर की। यहाँ पे guys Malabar, HSBC, Optimix, Eastspring, Tata Infra and Tata Young, Motilal and HDFC, म्यूचुअल फंड हमें कुछ मेजर नाम इसमें देखने को मिले हैं, ठीक है। और अराउंड 87 lakhs thirty thousand four hundred sixty eight share IPO के प्राइस बंड पे एंकर इन्वेस्टर को अलॉट हुए हैं, ठीक है। और ये काफी सारे नाम आपको देखने को मिल जाएंगे और पूरा डिटेल इसमें मिल जाएगा, बट यहाँ पे वो नाम जो मेजर रोल प्ले करेंगे इस एंकर लिस्ट के लिए वो मैंने आपको बताया, ठीक है। अब यहाँ पे गाइस अगर जो हम एमक्योर से कंपैरिजन करें तो एक चीज बता दूं आपको कि एमक्योर का जो डेट है वो पिछला की तरह सेम ही है। प्राइस बन वन थाउजेंड एट रुपीज का और जो साइज है वो one thousand nine hundred fifty two crore का है, जिसमें eight hundred crore rupees fresh issue है, यानी कंपनी काम में आने वाला है, बाकी बचा हुआ ओएफएस रखा गया है, ठीक है। तो यहाँ पे गाइस इस आईपीओ का भी एंकर लिस्ट हमने डाल दिया है न्यूज चैनल पे, आप जाके डिटेल में देख सकते हो, क्योंकि अगर जो एक करके डिस्कस करेंगे ना तो वीडियो कम से कम पच्चीस तीस मिनट की बनेगी। तो यहाँ पे जो नाम है वो मैंने लिख दिए हैं, ठीक है। और इसको मैं कह सकता हूं कि एक स्ट्रॉन्ग एंकर बुक है, मतलब इन दोनों कंपैरिजन में सबसे बढ़िया जो एंकर लिस्ट लगा मुझे वो एमक्योर का लगा। यहाँ पे आपको Abu Dhabi investment authority, Goldman Sachs, Nomura, Morgan Stanley, Neuberger Berman, Pictet Japan, Theleme, Prudential Life, three P India, Motilal Oswal, Enam India, H D F C, Axis, Kotak, Franklin, Bajaj Allianz और एमुंडी जैसे बढ़िया इन्वेस्टर देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। काफी सारे इन्वेस्टर है, बट यहाँ पे गाइस ये कुछ बड़े नाम थे जो काफी मेजर रोल प्ले करेंगे। और यहाँ पे जो नाम है ना वो काफी ज्यादा वेटेज वाले हैं अगर जो हम बंसल वायर से कंपैरिजन करें तो। अगर जो एंकर लिस्ट के हिसाब से देखा जाए तो गाइस एमक्योर का जो एंकर लिस्ट है वो नंबर एक पे आता है, नंबर दो पे बजाज वायर का, ठीक है। यहाँ पे करीब fifty seven lakh seventy nine thousand eight fifty shares one thousand eight rupees के प्राइस पे इन सबको मिला के अलॉट हुए हैं, ठीक है। अगर जब नंबर ऑफ शेयर देखोगे तो वो मत देखो क्योंकि प्राइस बैंड दोनों का डिफरेंट है, इसका एक हजार से ज्यादा का है और बंसल वायर का टू फिफ्टी सिक्स का, ठीक है। तो नंबर ऑफ शेयर यहाँ पे नहीं देख सकते हैं। अब गाइस बात करें हम इन दोनों में से किस आईपीओ में अलॉटमेंट के चांसेस ज्यादा है, किसमें ज्यादा जाना सही रहेगा, तो फिलहाल नंबर एक पे एंकर इन्वेस्टर के हिसाब से एमक्योर आ रहा है, ठीक है। दोनों के बिजनेस अलग अलग है, दोनों का साइज अलग अलग है। एक चीज यहाँ पे ध्यान देनी है कि एमक्योर में अलॉटमेंट के चांसेस काफी ज्यादा है, बट बंसल वायर में साइज छोटा होने की वजह से ओवर सब्सक्रिप्शन होने के चांसेस ज्यादा रहने वाले हैं, ठीक है। कहीं ना कहीं मुझे लगता है कंफ्यूजन एंड तक बनी रहेगी, लेकिन अगर जो हम सेफ्टी में जाना चाहें तो लास्ट डे ही जाएं, ज्यादा बेहतर रहने वाला है। बट अगर जो रिस्की इन्वेस्टमेंट करना चाहें तो नंबर एक पे मुझे लगता है कि एमक्योर रहने वाला है, क्योंकि एंकर इन्वेस्टर लिस्ट बढ़िया आई है। अगर जो अच्छा सब्सक्रिप्शन होता है तो आईपीओ में हमें ठीक ठाक सी लिस्टिंग गेन देखने को मिल सकती है। प्राइस में थोड़ा सा हायर साइड रखा गया है, वो एक प्रॉब्लम है। अदरवाइज एमक्योर फार्मा बंसल वाले कंपैरिजन में थोड़ा सा ज्यादा बेहतर लग रहा है क्योंकि अलॉटमेंट चांसेस ज्यादा है, एंकर इन्वेस्टर के लिस्ट ज्यादा आई है, ठीक है। एंकर इन्वेस्टर लिस्ट में अच्छे अच्छे नाम इसमें आए हैं। अब अगर जो सब्सक्रिप्शन डेटा मान लो नहीं होता है, साइज दो हजार करोड़ का है लगभग, तो वो एक अलग चांस बनने वाला है। तो मैं आपको डे वन या डे टू में एक डिटेल कंपैरिजन वीडियो अलग से दे दूंगा। बट फिलहाल अगर जो आपका झुकाव बंसल वायर की तरफ था तो मुझे लगता है आपको रुकना चाहिए, एमक्योर की तरफ देखना चाहिए और एमक्योर में भी डे टू या डे थ्री में जाए तो ज्यादा बढ़िया रहने वाला है, ठीक है। अब बचा गाइस इनका ग्रे मार्केट प्रीमियम, तो करंट में जो ग्रे मार्केट प्रीमियम है एमक्योर फार्मा का वो अराउंड two eighty five to two ninety rupees है, जिसके हिसाब से twenty eight twenty nine percent gain approximately होता है। और बंसल वायर की बात करें तो गाइस सिक्सटी सिक्सटी टू रुपीज के आसपास निकलता दिख रहा है जीएमपी, जिसके हिसाब से अराउंड 24-25 परसेंट गेन अप्रॉक्सीमेटली होता है। तो यहाँ पे गाइस मैंने आपको सारी चीजें बता दी है। अगर तो आपको कुछ पूछना हो तो कमेंट सेक्शन में मेरे से पूछ सकते हो। साथ में वीडियो के एंड में और डिस्क्रिप्शन में काफी सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस आपके लिए लिंक्ड है, जाके आप जरूर देख लेना। मिलते हैं गाइस हम अगली वीडियो में, करते हुए thank you watching guys, please tell this healthy and bye bye for now.